नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं ममता तिवारी। शुरुआत इस बुलेटिन की करते हैं। राजस्थान का 10वीं का रिजल्ट जारी हो गया है और सबसे अधिक 99.67% अंक लाकर बूंदी की निधि जैन ने पूरे प्रदेश में टॉप किया है। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने निधि को शुभकामनाएं देकर उनके सुनहरे भविष्य की कामना की है और राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय अलौद बूंदी में पढ़ने वाली बालिका ने 600 में से 598 अंक लाकर पहला स्थान हासिल किया है। निधि नियमित रूप से 7 से 8 घंटे पढ़ाई करती थी। निधि जैन अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता और गुरुजनों को दिया है। निधि जैन आगे इंजीनियर बनना चाहती है। आपको बता दें कि 2 साल पहले निधि ने अपनी मां को कोरोना में गंवा दिया था और इसके निधि जैन अपने छोटे भाई लक्ष्य को संभालते हुए प्रदेश में परचम लहराया है।
माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 10वीं का आज परिणाम घोषित हुआ है, जिसमें अलौद राजकीय उच्च माध्यमिक बालिका विद्यालय की छात्रा निधि जैन ने जो 99.67% अंक हासिल करके प्रदेश में टॉपर बनने में स्थान सफलता हासिल प्राप्त कर दी है। इनसे बात करते हैं कि आप ये जो सफलता हासिल की कि इसको श्रेय किसको देना चाहेंगे आप?
टीचर्स को, पेरेंट्स को और फैमिली को।
हाँ, तो कितने घंटे तक पढ़ाई करते थे आप?
स्कूल के बाद जो भी टाइम रहता था उसमें पढ़ती थी।
तो आगे जाके क्या बनना चाहेंगे आप?
इंजीनियर।
तो इंजीनियर बनना चाहेंगे। तो आप जो अपनी जो पढ़ाई करती थी, इसमें जो आपके जैसे सुनने में आया कि आपके माताजी का भी देहांत हो गया था, तो आपने अपने मनोबल को बनाए रखा, तो ये बड़ी मुश्किल के समय में आप निकल करके, तो क्या कहना चाहेंगे?
तो ये बस पापा ने सपोर्ट किया, टीचर्स ने स्कूल में बहुत साथ दिया, इसकी वजह से।
अच्छा, तो आगे जाके इंजीनियर बनना चाहती हैं आप। अब बात करते हैं उनके पिताजी से, जो कि आपकी बेटी ने आपका जो नाम रोशन किया है, आपके कपड़े की दुकान चलाते हैं, तो हाँ,
मैं तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरी बिटिया को देना चाहूँगा, क्योंकि मेरी बिटिया पे मेरे को गर्व है। तो पूरे राजस्थान में मेरा नाम मम्मी पापा का और पूरे परिवार का रोशन किया। मम्मी के एक्सपायर होने के बाद साल भर तक अकेली रही, फिर उस परिस्थिति में भी 8वीं भी टॉप करी। उसके बाद 10वीं में खूब मेहनत करी और मम्मी पापा, दादा दादी, भैया भाभी सबका अच्छा सपोर्ट रहा। अब आगे क्या बनना चाहते हैं इसके लिए इसको जो बनना चाहिए हम करवाएंगे।
कि सीमित संसाधनों में इसने पढ़ाई की है जैसे,
बहुत सीमित संसाधनों में एक रूम में प्लाई बोर्ड में पढ़ाई करी है। प्लाई बोर्ड में केवल मात्र पढ़ाई करी, खड़े खड़े 10 से 12 घंटे रोज पढ़ाई करती थी ये। जबकि मैं इसे कहता था कि कहीं बीमार नहीं हो जाए तो ज्यादा पढ़ने के चक्कर में।
तो शिक्षा मंत्री जी ने भी बधाई दी है,
शिक्षा मंत्री जी ने बधाई दी है साहब।
तो आगे पढ़ाई जारी रखेंगे।
पढ़ाई बिल्कुल जारी रखेंगे, जितने हमसे कोशिश हो सकेगी आगे जितना पढ़ना चाहिए उतना पढ़ाएंगे हम पूरा।
एक बार फिर जो प्राइवेट विद्यालयों को पछाड़ कर सरकारी विद्यालय ने अपनी श्रेष्ठता साबित की है। डीओ साहब राजेंद्र व्यास जी से जानेंगे कि क्या जैसे निधि जैन ने ये सरकारी स्कूलों के जो मान बढ़ाया, क्या करना है?
निश्चित रूप से निधि जैन ने पूरे राजस्थान में इस गांव का और बूंदी जिले का नाम।